पुलिस कप्तान अमित कुमार आनंद ने जिले के करीब 250 ग्राम प्रधानों के साथ महत्वपुन बैठक थी और इस बैठक में CCTV की उप्योगिता को समझाते हुए हर ग्राम प्रधान को इसके लिए तैयार किया गया ओपेशन प्रिनेत्र अभियान के बारे में बताते हुए पुलिस कप्तान अमित कुमार आनंद ने कहा कि यह अभियान एडीजी जोन गोरकपुर अकिल कुमार के नित्वित्व में चलाया जा रहा है उन्होंने कहा कि सिध्धार्थ नगर जिले के शहरी और गाव के महत्वपूर्ण स्थानों पर करीब अब तक 200 CCTV कैमरे लगाये जा चुके है उनकी कोशिश है कि सिध्धार्थ नगर जिले का हर गाव CCTV कैमरे से लेस हो ताकि कभी भी किसी भी तरह की घटना के अनावरन में उससे मदद मिले साथ ही गाव के छोटे मोटे जगणों को भी इसके माध्यम से आसानी से सुलजाए जा सके उन्होंने कहा कि इसके लिए आज ग्राम प्रधानों के साथ उनकी बैठक बहुत ही सपल रही सारे ही ग्राम प्रधान CCTV लगवाने के लिए तैयार है जल्द ही सिधार्थ नगर जिले का हर गाव CCTV से लेस होगा खबर जगत के लिए सिधार्थ नगर से बजरंगी प्रसाद चौदरी की रिपोर्ट साथ ही कोई घटना घटित हो जाती है तो इसके अनावरण में बहुत ही सहायक रहता है और इसे छोटी मोटी कई जगड़े होते हैं तुरंत अनावरित हो जाते हैं इसलिए आज हमनों ने एक बहुत बड़े पांजी के रूप में चाह रहे हैं कि सभी हमारे सिधार्थ नगर के गाओं इसमें कवर हो जाए तो आज लगबग 200 ग्राम प्रदानों को इस गोश्टी में बुलाए गया था और कोप्रेशन त्रिनेत्र के अंतरगत जो फेडिजी जोन गुरतवुर्ट के निग्देशन में चल रहा है हम लोग पूरे सिधार्थ नगर को जन्पत को सभी गाओं और इतने भी इंपोर्टेंट स्थान है शेर में भी उसको सिसीटीम कवरेज के ज़र दवर करें हैं